चीनी कमपनी शाउमी ने स्वदेश में शाउमी मी 6X लाउंच कर दिया है गौर करने वाली बात यह है कि भारतिय बजार में शाउमी मी 6X स्मार्टफोन स्टॉक एंड्रॉइड से ले से माई ये दो के नाम से आएगा इस फोन का कैमरा आर्टिफीशल इंटेलीजेंस AI के साथ आते हैं यह भारत में जल्द ही लाउंच हो सकता है क्यूंकि शाउमी मी 6X में 5.99 इंच का डिस्प्ले है जिसका 18.9 आस्पेक्ट रेशियो है यह पतले बॉर्डर से लेस है यह दिखने में बहुत हद तक रेड्मी नोट 5 प्रोर जैसा लगता है इस फोन में ओक्टा कोर स्नेपड्रेगन 660 प्रोसेसर और सरवाधिक फ्लॉक स्पीद 2.2 गीगाहत्स है इसमें 4GB RAM और 6GB RAM के विकल्प चुनने की सुविधा दी जाएगी यह फोन 3010 mAh की बैटरी के साथ आएगा कैमरे की बात करें तो इस फोन में सेल्फी कैमरा 20 मेगापिक्सल के सोनी IMX 376 से लेस है यह F1.75 वाला सेंसर है हैंसेट में डूल रियर कैमरा सेट अप है बचवाला 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी सोनी IMX 486 से लेस है दूसरा 20 मेगापिक्सल का सोनी IMX 386 से लेस है कीमत Xiaomi MI6X के तीन वेरियंट मार्केट में लॉंच किये गए हैं जो RAM और स्टोरेज पर आधारित हैं 4GB RAM और 32GB स्टोरेज वाला वेरियंट 1599 चीनी युआन करीब 16900 रुप्य बिलेगा 4GB RAM और 64GB स्टोरेज वेरियंट की कीमत 1799 चीनी युआन करीब 19000 रुप्य है वहीं 6GB RAM और 128GB इंटर्नल मेमरी वाला फोर्म करीब 20,000 रुप्य में बेचा जाएगा चीनी का